Shalom, आप सबको Shalom. और Shalom.
Shalom.
छोटा सा आ, बातें जो हम लोग को पता चल रही है और आपके साथ शेयर कर रहे हैं आज शाम को। इजिप्ट, मिस्र देश, जो कि हम लोग बाइबल में उसके बारे में बहुत पढ़ते हैं कि मिस्र देश के बारे में, उसके बारे में हम लोग सबको, आपको हमारी आवाज़ आ रही है ना?
yes yes बिल्कुल क्लियर है।
Loud and clear.
Yes, yes.
Thank you, thank you.
Yeah.
हाँ, तो मिस्र देश के बारे में हम लोग बाइबल में बहुत पढ़ते हैं। तो वहाँ पे आ, कुछ डिस्कवरीज, कुछ चीजें पाई जा रही हैं। वो लोग ऊपर जमीन पे चीजें देखते जा रहे हैं, लेकिन फिर उन्होंने जब पानी के अंदर गए, पानी के नीचे उन लोग को पता चला कि बहुत ऐसी चीजें हैं जो पानी में डूब गई हैं, लेकिन सुरक्षा है और उसमें जो निकाशे बने हुए हैं, पेंटिंग्स बनी हैं, डिजाइन्स बने हुए हैं, वो पूरी तरह से अच्छे हैं। उसमें से उनको एक पत्थर मिला जिस पे अलग-अलग फेरोज के नाम थे, उनके राजाओं को फेरोज कहा जाता है, और उन फेरोज के अलग-अलग नाम और उन लोग के साथ जैसे हर एक राजा की आदत है, वो लोग जैसे वो लोग आते हैं और राजगद्दी संभालते हैं, उनके बारे में सब कुछ लिखा जाता है। आज तो कंप्यूटर्स पे लिखते होंगे या कागज पे लिखते होंगे, लेकिन एक समय था जब ये सब नहीं था, तो वो लोग पत्थरों पे लिखते थे, उसमें निकाशा बना के पत्थर में ठोक ठोक के लिखते थे कि ये राजा कौन है और कितनी लड़ाई उसने लड़ी है, कितने उसने जीते हैं, कितने सामान वो वहाँ से लेके आया है, कितने लोगों को अपने बंदीगृह में रखा हुआ है, ये सब लिखा जाता था। उसमें से एक राजा का नाम है, फेरो का नाम है होफना। उसके बारे में हम लोग क्यों आ, उसके बारे में हम लोग क्यों देख रहे हैं कि Jeremiah चवालीस तीस में उसका नाम हम लोग देखते हैं बाइबल में। अब आज इतना समय नहीं है कि हम लोग वो पूरा राइटिंग देख सकें, लेकिन आप लिख लीजिए अपने कागज पे Jeremiah चवालीस तीस, और किस तरह से परमेश्वर ने उसको डांटी दी है और क्या उसका उसके साथ होने वाला है। तो ये वहाँ पे पाया गया है। और क्यों हम आपको बता रहे हैं? क्योंकि वो वहाँ पे लिखा है बाइबल में, और ये Jeremiah के टाइम में लिखा गया है। और वो एक राजा था और बाइबल में मेंशन किया है, तो उसका ये मतलब है कि जो कुछ हम लोग पढ़ रहे हैं और जो लोग आज लोग बातें कर रहे हैं कि बाइबल सही नहीं है, उसमें किसने लिखा होगा, क्या लिखा होगा, लेकिन एक एक चीज हम लोग देखते हैं, जो चीजें पाई जाती हैं, कैसे वहाँ की लिखी हुई चीज बाइबल में हम लोगों को मिलती है और कैसे हम ये देखते हैं कि हम जो बोलते जाते हैं कि ये बाइबल के एक एक बातें सही हैं, तो जो लोग बुरा बोलते हैं और विरोध में बोलते हैं उनको भी समझ में आए कि बाइबल एक सही किताब है और जो कुछ इसमें लिखा है पवित्र आत्मा के द्वारा लिखा है और हर एक चीज सही है।
आमेन।
तो आप इसको जरूर पढ़िएगा, Jeremiah की किताब पढ़ लीजिए या तो फिर सिर्फ Jeremiah चवालीस तीस आप पढ़ना चाहें तो पढ़िए कि ये उसमें का रेफरेंस है।
आमेन।
इसको अगर जॉन्टी शायद वो पिक्चर दिखा सके हम लोगों को, जो पानी के नीचे जो पिक्चर्स पाई गई हैं, निकाशें हैं और अलग-अलग पेंटिंग्स हैं, आ, अगर दिखा सकेगा तो आप लोग को आ, ये देखिए बहुत, आ, क्योंकि वो पानी में आ, कैमरा निकाले हैं तो ये बहुत ऐसे डिजाइन्स हैं जो मिटे नहीं हैं, क्योंकि वो जैसे हम लोग अजंता अलोरा जाते हैं, खोद खोद के वो लोग पत्थर में चीजें बनाई हैं जो ऊपर रखी, लेकिन ये पानी में चली गई हैं, लेकिन ये वहाँ पे पाए गई हैं। और आज के दिन हम लोग को ये सब चीजें क्यों मिल रही हैं? और हमारे विश्वास बढ़े, क्या कि और लोगों को पता चले कि इतनी आ, हमारे विरुद्ध की चीजें बहुत हो रही हैं, क्रिश्चियंस के विरुद्ध, जूइश लोगों के विरुद्ध, तो उसके सब आ, बातें पति चल, पता चल रही हैं कि देखो बाइबल में लिखा है, अगर यहाँ पे लिखा है तो जरूर जूइश किताबों में भी लिखा होगा, क्योंकि ये पुराने नियम की बातें हैं। दूसरा एक और पिक्चर आपको जॉन्टी दिखाएगा, brother Jonty, okay brother Jonty हम लोगों को दिखाएगा। देखिए ये है वो एरिया जो हम लोग फिर से Jeremiah में पढ़ेंगे कि एक आदमी ने जब उठा के Jeremiah को एक कुएँ में डाल दिया गया, ताकि जब वो लड़ाई लोग जा रहे थे, राजा जा रहे थे लड़ने के लिए, उसको उस गुफा में, उस कुएँ में, जो कि हम लोग शायद मराठी में बावड़ी बोलेंगे, उसमें डाल दिया गया। उस आदमी का नाम उस सिक्के पे लिखा गया है और वो बाइबल में हम लोग पढ़ेंगे उसके बारे में। शायद Jeremiah छह में आप शायद देखिएगा।
और ये हम लोग को क्यों आप और हम देख रहे हैं इसको कि ये करीब 500 साल पहले, यीशु के आने के 500 साल पहले ये बात हुई थी, लेकिन हम लोग बाइबल में पढ़ते हैं और आज वो सिक्का भी पाया गया, वो जगह भी पाई गई जहाँ पे Jeremiah को कुएँ में डाल दिया गया था। सो हम और आप खुश होते हैं ये सब पढ़ के, ये सब चीजें देख करके, और उन लोगों के लिए प्रार्थना जरूर करिएगा जो इस काम में लगे हुए हैं, खुदाई कर रहे हैं। बहुत मेहनत की काम है, छोटी-छोटी चीजों को ब्रश से साफ कर करके वो लोग पाते हैं, फिर उस पे पढ़ाई लिखाई होती है बरसों तक, ताकि सही में वो बोल सकें कि ये झूठी बात नहीं है, ये सच बात है, जो बाइबल में लिखा है वो ही हम लोगों को मिला है। सो परमेश्वर आपको आशीष दे। Shalom.